अधिए पागे दिये थे मेरे दो बच्चे थे बड़ी मुस्कल से ने दो बच्चे पा ले हम हरेणा कवर्मेंट का सेंटर कवर्मेंट का बहुत धन्दबाद करते हैं जिनों हमारे लोगों के मेंकान बचाई हैं मेरा भी प्लोट था है यहां पर मेरे को भी घर बनाना था उसमें घर बनाने के लिए लिए है तो हम सारे यहां से तकरीपन सारे ग्रीव आजमी रहते हैं कोई भी ऐसा नहीं है जो यहां सीख से यह प्लोट हाई वे में आ जाता है मकान गिर जाता है दबार अबना लेते तो यहां पर आप देख सकते हैं जैसे किने नाशनल आइवे की कवरेज हैं आप पीछे जितनी भी जो यह यह यहां से लेकर करके जितनी भी जमीन हैं हमारे आसपास, बीच में 35 घरों को कवर करते हुए इस प्रोजेक्ट के बीच में 35 घरों को कवर किया गया था जिनको तोड़ने की बात पहले की गई थी, इस 4-Laning प्रोजेक्ट के बीच में, आईए हम उस गाउं में खड़े, उन लोगों से थोड़ी सी बातचीप कर लेते हैं कि इस बारे में उनका क्या सोचना था, क्योंकि अब केंदी सरकार ने उस प्रोजेक्ट में, 4-Laning प्रोजेक्ट में, इनके घरों को छोड़ करके हुड़ा की सामने की तरफ की जमीन को एक्वायर करने का डिसीजन लिया है, जिसमें इनके 35 मकान जो ह इनका मकान भी बीच में था, जो कि इनके फादर साब ने बना कर इनको दिया था, इस सरफ हम देख सकते हैं कि इनका मकान था, उस सरफ इनका मकान था, जो कि 4-Laning प्रोजेक्ट के बीच में आ रहा था, जो कि अब केंदी सरकार के डिसीजन के द्वारा बच गया है, जिसे तोड़ा नहीं जाएगा और इनका मकान अब सुरक्षेत है।